Morning Classics, Today we will understand Chapter 11, Light, Shadow and Reflection तो Light, Shadow and Reflection चैप्टर को आप हम स्टार्ट कर रहे हैं, इससे समझेंगे, ठीक है? सबसे पहले, We see so many objects around us, हम क्या देखते हैं, बहुत सारी चीजे, यानि कि बहुत सारी वस्तु हैं, हम अपने around, अपने आसपास देखते हैं On the way to school, we see things like bus, car, cycle, trees, animals and sometime flowers. How do you think we see these objects? देखो, हम क्या स्कूल आते वक्त हैं, यानि कि अपने घर में भी हम बहुत सारी चीजे देखते हैं, जिसे bus, car, trees, animals, sometime flowers, तो अपको क्या लगता हैं, हम इने कैसे देख पाते हैं, ठीक है? Think of the same place at night time, if it were completely dark, what will you see? देखो, अब हम उसी place को night में देखेंगे, तो क्या देखेगा? Completely dark, क्योंकि night में कोई रोशनी नहीं होती है न, तो हम क्या देखते हैं? कुछ नहीं देखता हमें light में, कुछ भी नहीं देखता है, सिर्फ dark, dark अंधेरा, blackness देखती है Suppose you go inside a completely dark room, आप क्या एक dark room में जाते हैं, completely रात को देखेंगे, आप अपने घर में, एक room में जाएंगे, dark room में, तो आप क्या देखेंगे? Are you able to see any object in the room? तो आप क्या, कोई चीज, कोई वस्तू अपने room में देख पाते हैं, जब कोई light नहीं होती, रात को, कोई light नहीं जल रही है room में, और बिल्कुल dark room, तो आप क्या room में जब जाएंगे, तो आपको कुछ भी नहीं देखता है, कोई वस्तू महाँ पर रखा हु जलाद होगे, ठीक है, या फिर torch जलाद होगे, तो क्या है, आपको उस रूम में प्रेजन्ट जो है वस्तू यह दिखने लग जाएंगे, है न, without light, things cannot be seen, तो हमें इससे क्या पता चला, कि without light, हम क्या कोई चीज को नहीं देख सकते हैं, light helps us see object, light हमें क्या help करती है, वस्तू of its own, the sun is another familiar object that gives its own light, during the day, its light allow us to see object, object like sun, that give out or emit light of their own arc or luminous object, देखो, क्या है, टोर्च जैसे, जैसे torch है, चीज क्या है, या फिर क्या है, electric bulbs है, यह क्या है, यह अपने आप से हमें light देते हैं, जैसे कि sun है, sun भी तो हमें दिन में खुज से light देता है, तो तो क्या, ऐसे objects को हम क्या कहते हैं, luminous object कहते हैं, ठीक है, जो its own, यानि कि खुज से हमें light देते हैं, what about object like a chair or painting or a shoe, we see these when light from a luminous object fall on these and then travels towards our eyes, तो क्या है, जो यह luminous object है, ठीक है, वो क्या करते हैं, हमें help करते हैं, चीजों को देखने की, क्योंकि यह luminous object क्या देते हैं, हमें light देते हैं, जो हमारी आँखों की तरह travel करती हैं, जिससे हम बहुत सारी चीजों को देख पाते हैं, जैसे कि chair है, painting, shoes, यानि कि अपने आसपास की वस्तूओं को हम देख पाते हैं, luminous object की help से, जो हमें light देते हैं ठीक है, आप यह समझेंगे